भाजपा ने सोमवार को विधायक दल की बैठक में मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री के रूप में डॉक्टर मोहन यादव को चुना है। मध्य प्रदेश के 19वें मुख्यमंत्री के रूप में डॉक्टर मोहन यादव आज शपथ और गोपनीयता की शपथ लेंगे। भोपाल के मोतीलाल नेहरू स्टेडियम में होने वाले कार्यक्रम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह, कई केंद्रीय मंत्री और अन्य राज्यों के मुख्यमंत्री भी शामिल होंगे। राज्यपाल मंगू भाई पटेल डॉक्टर मोहन यादव को मुख्यमंत्री पद की शपथ दिलाएंगे। साथ ही साथ राजेंद्र शुक्ला और जगदीश देवड़ा को उप मुख्यमंत्री पद की शपथ दिलाई जाएगी। हालांकि कुछ विधायक भी मंत्री पद की शपथ ले सकते हैं, लेकिन आधिकारिक रूप से अभी इसकी जानकारी निकलकर सामने नहीं आई है। शपथ ग्रहण समारोह के लिए मोतीलाल नेहरू स्टेडियम में डोम बनाया गया है। इसमें 2000 लोगों के बैठने की व्यवस्था की गई है। वहीं मंच पर भी एक दर्जन से ज्यादा लोग मौजूद रहेंगे। प्रधानमंत्री समेत अन्य दिग्गज नेताओं के लिए लाल परेड मैदान पर ही तीन हेलीपैड बनाए गए हैं। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष वी डी शर्मा ने बताया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साढ़े ग्यारह बजे से साढ़े बारह बजे के बीच शपथ ग्रहण समारोह में उपस्थित रहेंगे। यहां राज्यपाल मंगूभाई पटेल मुख्यमंत्री समेत अन्य मंत्रियों को पद एवं गोपनीयता की शपथ दिलाएंगे। प्रधानमंत्री दो घंटे कार्यक्रम में मौजूद रहेंगे। इसके बाद करीब एक बजे रायपुर के लिए वो रवाना हो जाएंगे। कार्यक्रम स्थल पर एमपी के मन में मोदी और मोदी के मन में एमपी की झलक दिखाई गई है। प्रधानमंत्री युवा और महिलाओं को मध्य प्रदेश में भाजपा को बम्पर जीत के लिए आभार भी प्रकट करेंगे। यहां से प्रधानमंत्री 2024 को लेकर भी संदेश दे सकते हैं। कार्यक्रम में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा, महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस, हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर समेत कई केंद्रीय नेता भी शामिल होंगे। मध्य प्रदेश में मुख्यमंत्री के नाम के समान ही कैबिनेट के नाम भी चौंका सकते हैं। इस बार नए और युवा चेहरों को मंत्रिमंडल में मौका मिलने की संभावना है। मंगलवार शाम को मुख्यमंत्री ने मंत्रिमंडल को लेकर संगठन के वरिष्ठ नेताओं के साथ बैठक की है। कई दावेदारों ने भी मुख्यमंत्री से मुलाकात की है। ऐसे में कयास लगाए जा रहे हैं कि मध्य प्रदेश में गुजरात की तर्ज पर ही मुख्यमंत्री के समान ही पिछली पूरी कैबिनेट को बदला जा सकता है। इसमें कुछ पुराने चेहरों को छोड़कर नए चेहरे शामिल हो सकते हैं। इससे केंद्रीय नेतृत्व कार्यकर्ताओं को पार्टी में उनके आगे बढ़ने की संभावना का संदेश देना चाह रहा है, ताकि आगामी लोकसभा चुनाव में हर कार्यकर्ता पूरी ताकत और मेहनत के साथ काम में जुट जाए। भाजपा आधी आबादी को फोकस कर लोकसभा चुनाव 2024 की तैयारियां कर रही है। लोकसभा में महिलाओं की हिस्सेदारी बढ़ाने का कानून लाया गया है। अब प्रदेश मंत्रिमंडल में महिलाओं को ज्यादा प्रतिनिधित्व देकर बड़ा संदेश भी दे सकती है। पार्टी सूत्रों का कहना है कि इसको लेकर तैयारी भी शुरू कर दी गई है। कार्यवाहक सीएम शिवराज सिंह चौहान नए मुख्यमंत्री मोहन यादव के शपथ समारोह की तैयारी के लिए लाल परेड ग्राउंड पहुंचे। उन्होंने मीडिया से बात में कहा कि केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह, राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा, अलग-अलग राज्यों के मुख्यमंत्री और विशिष्ट अतिथि पधार रहे हैं। उन्होंने कहा कि वे अभी कार्यवाहक मुख्यमंत्री हैं, उनकी जिम्मेदारी है कि यहां आयोजक आयोजन की व्यवस्था सभी के साथ मिलकर ठीक हो और गरिमापूर्ण समारोह में हमारे मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री शपथ लें। मेरी ड्यूटी है सभी व्यवस्थाओं को देखने की, हम सभी साथ हैं। हमारे प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा संगठन की तरफ से व्यवस्था देख रहे हैं, वहीं मनोनीत मुख्यमंत्री भी व्यवस्था देख रहे हैं। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा ने कहा कि बुधवार को शपथ ग्रहण समारोह में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, मध्य प्रदेश के हमारे नवनिर्वाचित विधायक दल के नेता डॉक्टर मोहन यादव को मुख्यमंत्री पद की शपथ दिलाने पधार रहे हैं। मध्य प्रदेश, पूरा मध्य प्रदेश और मध्य प्रदेश उनके स्वागत की तैयारी में जुटा है और भाजपा के अथक काम करने वाले कार्यकर्ता शामिल होंगे। वीडी शर्मा ने बताया कि मुख्यमंत्री और दोनों उप मुख्यमंत्री यहां पर शपथ लेंगे।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।